Dear students, here once again I welcome all of you with a very wonderful poem and the name of the poem is The World is Too Much With Us. ये जो पोएम है यह एक सोनेट है। सोनेट कहते किसे हैं? सोनेट एक 14 लाइन की पोएम होती है और इसे लिखा गया है English romantic poet William WordsWorth के द्वारा। विलियम WORDSWORTH की दो कविताएँ हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं। तो WORDSWORTH जो हैं इस पोएम में क्रिटिसाइज करते हैं इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को। जैसे जैसे मैन मेटेरियलिस्टिक प्लेजर की तरफ भागता है और मेटेरियलिज्म में एब्जॉर्ब होता जाता है, वह नेचर से अपना डिस्टेंस बढ़ाता जाता है। यह जो पोएम है उसे कंपोज किया गया 1802 में और पब्लिश किया गया 1807 में। तो इसका जो मेन थीम है वो थीम है materialistic approach of the human beings and keeping themselves away from the natural beauty. कैसे मनुष्य जो है, मैन जो है, एब्जॉर्ब हो गया है मेटेरियलिस्टिक प्लेजर में, भौतिक चीज़ों में, और वह नेचर से कैसे दूर होता जा रहा है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले शुरुआत करते हैं पोएम की और समझते हैं। The world is too much with us. ये दुनिया जो है हमारे अंदर घुस गई है एक तरह से। कहने का मतलब है हम में इतना शामिल हो गई है, हम वर्ल्डली प्लेजर में इतना फंस गए हैं कि इससे बचना मुश्किल हो गया है। The world is too much with us, late and soon, getting and spending we lay waste our powers. हम दुनिया में ऐसे उलझ गए हैं, इस मटेरियल वर्ल्ड में इतना उलझ गए हैं, चाहे पहले हो या बाद में हो, या तो हम कमाई में लगे हुए हैं या फिर उसको खर्च करने में लगे हुए हैं, और हम वेस्ट कर रहे हैं अपने पावर्स को। हम इन्हीं कामों में अपनी पूरी जो एनर्जी है उसको वेस्ट कर दे रहे हैं। Little we see in nature that is ours. हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रकृति में बहुत कम जाते हैं, प्रकृति को बहुत कम देखते हैं, नेचर से हमारा लगाव बहुत कम हो गया है। We have given our hearts away a sordid boon. और हम लोगों ने क्या किया है, अपने हृदय को, अपने हार्ट्स को अवे कर लिया है, दूर कर लिया है इस नेचुरल ब्यूटी से, और हम अपनी ही दुनिया में खोए हुए हैं जो कि फालतू की दुनिया है। This sea that bears her bosom to the moon, the winds that will be howling at all hours and are up gathered now like sleeping flowers, for this, for everything we are out of tune. हम लोगों ने क्या किया है, अपने हृदय को, अपने हार्ट्स को नेचर से दूर कर लिया है। यह जो समुद्र जो कितना खूबसूरत है, जब चाँद समुद्र में दिखाई पड़ता है तो ऐसा लगता है जैसे समुद्र उससे आलिंगन कर रहा है, उसे गले लगा रहा है, ये दोनों बॉजम फ्रेंड हो। जब हवाएँ चलती है तो उसमें लहरें जो उठती हैं वो कितना खूबसूरत दिखाई पड़ता है। और इस वर्क को हवा हमेशा करती रहती है और जो लहरें हैं हमेशा उठती रहती हैं, लेकिन हम इन सारी चीज़ों से, इन खूबसूरत चीज़ों से दूर हो चुके हैं। और हम लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे हो गए हैं जैसे कि हम एक जगह जमा हो गए हैं, वैसे ही स्लीपिंग फूलों की तरह ऐसा लग रहा है कि हम फ्लावर्स हैं और स्लीपिंग फ्लावर्स हैं और हम एक जगह बेकार पड़े हुए हैं। For this, for everything we are out of tune. हम लोग इस प्रकृति से जो ट्यूनिंग थी हमारी, जो हम नेचर से पूरी तरह से मिले हुए थे, उससे आउट ऑफ ट्यून होंगे, यानी हमारी ट्यूनिंग उससे अलग हो गई है। It moves us not, great God, I would rather be a pagan suckled in creed outworn. कहता है कि क्या हे भगवान, क्या यह हमें और दूर नहीं कर रहा है? इससे अच्छा होता ओ गॉड कि हम लोग पेगन्स होते। पेगन्स मतलब पुराने ज़माने के धार्मिक लोग जो इन मेटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में ज़रा भी विश्वास नहीं करते थे, उसमें जाना पसंद नहीं करते थे। तो काश मैं पेगन ही होता। So might I standing of this pleasantly have glimpses that would make me less forlorn. अगर मैं वही पुराना पेगन होता तो मैं समुद्र के पास जाता, इसकी लहरों को देखता और जो अकेलेपन का या उदासी का जो खतरा आज हमारे साथ है, जब हम उदास हो जाते हैं, अकेले हो जाते हैं, कम से कम इससे मैं दूर हो जाता। Have sight of Proteus rising from the sea, और प्रोटियस जो कि एक ग्रीक गॉड है जो लहरों के फॉर्म में दिखाई पड़ रहा है यहाँ पर। प्रोटियस जो था वो किसी भी फॉर्म को ले सकता था, वह, अ, सी गॉड था। तो प्रोटियस कैसे लहरों को दिखा रहा है समुद्र में, उसे देखकर मैं उस दृश्य को देखकर खुश होता। और hear old Triton blow his wreathed horn, और मैं ट्राइटन, वो भी एक सी गॉड है जो कि जो हम लोग शंख होता है ना, जिसको काउंच कहते हैं, वो आवाज़ दे रहा होता, वह अपना, अ, ब्लो कर रहा होता अपने काउंच को, अपने ट्रम्पेट को, तो उसकी आवाज़ मैं सुनता और इस प्रकृति से और जुड़ जाता, तो बेहतर होता कि मैं पेगन होता। तो इस तरीके से विलियम WORDSWORTH ने क्रिटिसाइज किया है मॉडर्न वर्ल्ड के मटेरियलिस्टिक प्लेजर्स को और प्रकृति से जुड़ने को कहते हैं, और कहते हैं कि प्रकृति से हमें जुड़ कर रहना चाहिए क्योंकि यही हमारी, अ, रियलिटी है। अगर हम नेचर से दूर होते हैं तो हम इस दुनिया में उन सुखों से, उन प्लेजर से दूर हो जाते हैं जो नेचुरल है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके थीम के ऊपर और इसमें कौन सा फॉर्म यूज़ किया गया है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि ये जो पोएम है वह एक सोनेट है और the world is too much with us एक ऐसा वर्क है जो रिफ्लेक्ट करता है एक ऐसे व्यू को जो ह्यूमैनिटी को ये सिखाना चाहता है कि कैसे हमें टच में रहना चाहिए स्पिरिचुअलिटी के, नेचर के, ताकि हम नेचुरल ब्यूटी से दूर ना हो जाएं। इस पोएम का जो राइम स्कीम है वो A B B A, A B B A, C D C D और लास्ट में एक कपलेट है जिसको सीडी के फॉर्म में आप देखेंगे। तो यह एक इटालियन और पेट्रार्कन सोनेट है। इसमें लास्ट सिक्स लाइंस जो हैं उसको सेस्टेट कहते हैं और शुरू का जो आठ लाइन है, एट लाइंस, उसको ऑक्टेव कहते हैं। जो फर्स्ट एट लाइंस ऑक्टेव का है वो प्रॉब्लम को शो कर रहा है और लास्ट के जो सिक्स लाइंस हैं जिसको सेस्टेट कहते हैं वो सॉल्यूशन बता रहा है कि कैसे हम प्रकृति से दूर हो गए हैं और हमें अब क्या करना चाहिए। सो, इस तरीके से इस पोएम को आप समझ सकते हैं। आई होप कि अब ये कविता आपको समझ में आ गई होगी। So dear students, thanks a lot for watching the video. Keep watching, keep sharing. Bye bye.